नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप लोग को पता है कि E P S ninety five pension की मांगों को लेकर पेंशनर लगातार जो है संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन सरकार के तरफ से अभी तक उनकी मांगों को लेकर कोई भी सुनवाई नहीं हुई है। इसी बीच दोस्तों मुझे एक न्यूज़ न्यूज़ आर्टिकल के माध्यम से मिला है मुझे, और इस पर लिखा हुआ है कि E P S ninety five pensioner भोगियों की ललकार, रिवाइजल पेंशन पॉलिसीज पर सुने मोदी सरकार। और यहाँ पे दोस्तों न्यूज़ में बताया गया है कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि EPFO के सदस्य और पेंशन भोगियों के मन की बात। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि EPFO के सदस्य और पेंशन भोगी की मन की बात पढ़ने जा रहे हैं। यहाँ पे न्यूनतम पेंशन पचहत्तर सौ रुपये करने की आवाज़ लगातार उठ रही है। और यहाँ पे दोस्तों सेनावृत्ति, वर्तमान कर्मचारी, निजी क्षेत्र के कर्मचारी, अर्ध सरकारी कर्मचारी और आपके परिवार, हम बड़ी उम्मीद और दृढ़ संकल्प के साथ आपको एक छत के नीचे एकजुट होने, अपने सेवानिवृत्ति जीवन को सुरक्षित करने और सभी के सम्मानजनक पेंशन के लिए लड़ने के लिए आमंत्रित करते हैं। यानी कि दोस्तों जितने भी पेंशन भोगी है उन सभी को एकजुट होकर पेंशन के लिए, अपने पेंशन प्राप्त करने के लिए जो पेंशन पचहत्तर सौ रुपये की मांग की जा रही है E P S ninety five पेंशनरों द्वारा, तो वो उनको मांग को पूरा करने के लिए संघर्ष करना होगा। तो इन सभी को कह रहे हैं कि एकजुट होकर संघर्ष करेंगे तभी मांग पूरा होगा, ऐसे तो मांग पूरा होने वाला है नहीं। बहुत लंबे समय से हम में से जिन्होंने हमारे देश के विकास और समृद्धि में अथक योगदान दिया है, उन्हें हमारे सेवानिवृत्ति के वर्षों में अपर्याप्त समर्थन मिल रहा है। हम कार्यबल की रीढ़ एक ऐसी पेंशनर के हकदार हैं जो हमें अपने सुनहरे भविष्य को सम्मान और शांति के साथ जीने की अनुमति दे। यह एक बुनियादी अधिकार है जिन्हें सुरक्षित करने के लिए हम सभी को एक साथ खड़ा होना चाहिए। हम सभी E P S ninety five pension भोगियों, वर्तमान Pf योगदान कर, कार्यकर्ताओं, निजी क्षेत्र के कर्मचारियों और अर्ध सरकारी कर्मचारियों से इस महत्वपूर्ण आंदोलन में एकजुट होकर आह्वान करते हैं। हाथ मिलाकर हम अपनी आवाज़ एक उचित और सभ्य पेंशन पाने की मांग करते हैं, जो हमारी नौकरी के लिए दी गई वर्षों की कड़ी मेहनत और समर्पण को दर्शाती है। यहाँ पे पेंशनर ने लिखा है कि हमारी सामूहिक शक्ति हमारी एकता ही निहित है। साथ मिलकर हम सरकार पर दबाव डालकर पेंशन नीतियों को संशोधित करने के लिए दबाव डाल सकते हैं, जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उचित, न्यायसंगत और पर्याप्त है। यह सिर्फ हमारे लिए ही नहीं बल्कि हमारे परिवार और आने वाली पीढ़ियों के लिए के लिए लड़ाई है, जो एक सुरक्षित और स्थिर सेवानिवृत्ति के हकदार हैं।
और अंत में पेंशन भोगी ने लिखा कि आइए हम एक साथ खड़े हो और जो हमारा हक है उसकी मांग करें। आइए हम यह सुनिश्चित करें कि हर कर्मचारी, चाहे वह किसी भी क्षेत्र का हो, उसे जीवन भर की सेवा के बाद वह वित्तीय सुरक्षा मिले जिसे वह हक, जिसके वे हकदार हैं। इस आंदोलन में हमारे साथ जुड़े, साथ मिलकर हम बदलाव ला सकते हैं। तो दोस्तों, E P S ninety five pensioner काफ़ी दिनों संघर्ष कर रहे हैं, लेकिन उनकी मांगों को लेकर सरकार की तरफ से अभी तक कोई भी सुनवाई नहीं की गई है और इसी को लेकर E P S ninety five pensioner भड़के हुए हैं और उन्होंने इस आंदोलन में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एकजुट होने के लिए कहा है। और एकजुट जब ज़्यादा से ज़्यादा लोग एकजुट होंगे तो क्या होगा कि सरकार को इसकी मांगों को लेकर विचार करना होगा और जल्द से जल्द इनकी मांगों को पूरी करना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये एक पेंशनर का मांग नहीं है, जितने भी पेंशनर है सभी के लिए ये है और उन्हीं को इन्होंने आह्वान किया है कि सब लोग आकर एकजुट होकर पेंशन के लिए जो है लड़ाई में शामिल हो और सरकार से पेंशन प्राप्त करे। जो पचहत्तर सौ रुपये पेंशन की मांग की है E P F, E P S ninety five पेंशनरों ने, उसे सरकार जल्द से जल्द पूरा करे, तो इसके लिए सबको एकजुट होना पड़ेगा। तो दोस्तों, ये थी एक न्यूज़। अगर न्यूज़ आप लोग को अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।